नमस्कार मैं हूँ पंकज मटपाल और आज इस वीडियो में मैं आपके कुछ सवालों के जवाब दूँगा वो सवाल जो आपने मुझसे कमेंट करके पूछे हैं मेरे वीडियो पर तो सुरू करते हैं ये कारिकरम और लेते हैं के करके कुछ सवाल पहला सवाल जो मैं ले रहा हूँ ये पूछा है परमिंदर सामराओ ने परमिंदर जी ने बताया है कि उनकी age 35 years की है और वो SBI mutual fund में invest करना चाहते हैं और 500 रुपीज पर मन्त की SIP या फिर 50,000 लमसम वो करना चाहेंगे 25 साल के लिए और उन्होंने एक scheme भी select की है और मेरी रा technology opportunities fund तो परमिंदर जी पहली बात तो यह है कि अगर आप 500 रुपे या 50,000 में से decide करना चाहते हैं कि लमसम या SIP तो मेरी राय यह है कि आपको SIP तो यहाँ पर नहीं करनी चाहिए क्योंकि अगर already आपके पास 50,000 रुपीज अविलेबिल हैं तो आप उन्हें एक साथ ना सही लेकिन 3-4 किस्तों में invest कर दीजिए तो आप जैसे कि 50,000 करने हैं तो 10-10,000 करके 5 times में आप विदिना मन्त उनको invest कर सकते हैं या फिर आप STP यानि की systematic transfer plan का सहरा ले सकते हैं SIP में basically investment किस्तों में होता है लेकिन हर interval पर मतलब कि महिने का आपने decide किया है या फिर आपने weekly SIP की है जो भी आपने तै किया है उस हिसाब से आपके account से वो राशी debit होती है जो आपने decide की है और उसके बदले में आपको mutual funds की units मिलती है लेकिन STP में आप उन पैसों को एक लमसम में किसी low risk वाले debt oriented mutual fund में invest कर देते हैं और फिर आपने जैसा तै किया हुआ है daily, weekly, monthly कि उस low risk debt fund जैसे कि debt oriented funds में liquid fund या फिर ultra short duration fund जहां आपने invest किया है वहां से amount debit होगा तो आप STP के जरिए भी invest कर सकते हैं और आप यहाँ पर अगर आप weekly STP करते हैं तो ऐसा कीजिए कि ये पूरे 50,000 रुपीज आपके 2-3 मेने में पूरे equity fund में transfer हो जाएं आप आते हैं scheme पर आपने कहा कि आपको SBI mutual fund में invest करना है ये कोई बात नहीं अच्छा आपका चुनाव है लेकिन जो scheme आप बात कर रहे हैं आपको उसमें invest नहीं करना चाहिए क्योंकि आपके सवाल से मैं समझ सकता हूँ कि आप एक नए investor है और आपको एक diversified equity fund में invest करना चाहिए SBI Technology Opportunities Fund एक sectoral fund है जो सिर्फ technology sectors की जो companies हैं उनमें invest करता है कई बार किसी भी sector में किसी भी कारणों से वो political region हो सकते हैं या फिर dollar और INR का जो exchange rate में fluctuation है उसका फर्क पड़ सकता है या फिर किसी भी कारण से geopolitical region हो सकते हैं तो एक sectoral fund में invest करने की बजाए यदि आप diversified fund में करेंगे वहाँ पर multiple sectors होते हैं एक sector यदि किसी वज़ा से perform नहीं कर पा रहा है तो दूसरे जो sectors हैं उनकी performance की वज़ा से आपको जोखिम शायद जैदा नहीं उठाना पड़ेगा और बहतर returns के आप उम्मीद कर पाएंगे तो ऐसे में यदि आप SBI multi-cap fund में invest करना चाहें या SBI large and mid-cap fund में invest करेंगे तो मेरे हिसाब से ये एक बहतर choice हो सकती है और आप बढ़ते हैं आगे लेते हैं गला सवाज जो पूचा है राकेश शर्मा ने राकेश जी का सवाल यह है कि उन्हें 12 साल के लिए invest करना है और कुल 40 लाक रुपे invest करना चाहते हैं सवाल यह है कि क्या मैं 20 लाक small cap fund में और 20 लाक mid-cap fund में invest कर दूँ यह पैसे मुझे 12 साल तक नहीं चाहिए और कौन सा small cap fund और कौन सा mid-cap fund चुनना चाहिए राकेश शी पहले तो मेरी राय यह है कि आपको सिर्फ mid-cap और small cap में invest करने की बजाए एक large cap fund को भी अपने portfolio में शामिल करना चाहिए हाला कि 12 साल का जो समय है वो अच्छा समय है mutual funds के लिए लेकिन यदि आप 40 लाक रुपे invest कर रहे हैं तो फिर आप 15-15 lakh mid-cap और small cap में कर लीजिए लेकिन 10 लाक रुपे एक आप 50-50 index fund में भी invest कीजिए हाला कि वैसे राय तो यह है कि large cap में ज्यादा होना चाहिए mid-cap में थोड़ा उससे कम और small cap में उससे भी कम investment होना चाहिए लेकिन यदि आप risk लेने को तयार हैं क्योंकि small cap में volatility ज्यादा हो सकती है लेकिन फिर भी अगर आपको ज्यादा risk के साथ ज्यादा returns की उमीद है तो फिर आप जैसा आपने tag किया है उससे आगे बढ़ सकते हैं लेकिन फिर भी यह जरूर कहूंगा कि 20-20 लाक रुपे दोनों category में invest करने की बजाए आप 15-15 उनमें कीजिए और 10 लेक आप एक index fund में यहने कि large cap index में जरूर invest करें scheme का जहां तक सवाल है large cap index के लिए आप axis nifty hundred index fund में invest कर सकते हैं या फिर आप ICIC provincial nifty 50 index fund में चुन सकते हैं और जहां तक mid cap और small cap का सवाल है mid cap के लिए आप motilal oswal mid cap fund या kotak emerging equities fund इन में से किसी एक scheme में कर सकते हैं या फिर आप दोनों scheme को भी अपने portfolio में शामिल कर सकते हैं दो mid cap fund भी आपके portfolio में रह सकते हैं और small cap funds के लिए भी मेरी राय है कि आप दो funds अपने portfolio में शामिल कर सकते हैं एक scheme हो सकती है निपॉन इंडिया small cap fund जो कि एक well diversified small cap fund है और साथ ही आप एक quant small cap fund को अपने portfolio में शामिल कर सकते हैं और अब लेते हैं अगला सवाल जो पूचा है कैलास चंद्र राजोरा ने कैलास जी का सवाल यह है कि मेरे पास 50 लाग रुपे हैं क्या 5 साल में ये एक करोड बन सकते हैं कैलास जी अगर 50 लाग को 5 साल में एक करोड बनना है तो इसका मतलब यहाँ पर 15 परसेंट का compounded annual growth rate expect यानि कि किया जाना चाहिए या यह कहें कि यहाँ पर अगर 15 परसेंट के rate से पैसा बढ़ेगा तो 50 लाग रुपे 5 साल में एक करोड बन सकते हैं तो जैसा मैंने कहा कि बन सकते हैं लेकिन guaranteed नहीं है हम जब long term की बात करते हैं तब भी mutual funds में 12% का CAGR assume करते हैं यहाँ पर 15% का return assume करना 5 साल के लिए या उमीद करना यह थोड़ा मुश्किल है हलाकि chances हैं कि ऐसा हो सकता है लेकिन फिर भी यदि आप इस उमीद से पैसे invest कर रहे हैं 5 years के लिए कि वो बिल्कुल double हो जाएं 5 years में तो मिरी राय है कि आप ऐसा ना करें लेकिन यदि आपके पास समय है कि यदि 5 साल में double नहीं भी हुए तो कोई बात नहीं आप invested रहेंगे कुछ समय के लिए और wait कर सकते हैं तो बिल्कुल आप फिर अपने पैसों को mutual funds में equity oriented funds या फिर balance advantage fund में invest कर सकते हैं और यदि बात की जाए mutual fund schemes की 5 साल के नजरिये से तो एक balance advantage fund जैसे की ICICI potential balance advantage fund या HDFC balance advantage fund consider किया जा सकता है और यदि equity fund में invest करना हो तो मेरे इसाब से 5 साल के investment horizon के इसाब से यदि आप एक nifty 100 index fund जैसे की access nifty 100 index fund इस तरह के fund को आप consider कर सकते हैं और यदि large cap के साथ mid cap को भी शामिल करना हो तो फिर ICICI potential large and mid cap fund या मुतिलाल ओस्वाल large and mid cap fund ये schemes consider की जा सकती हैं तो आगको अगर risk कम लेना है तो ऐसे में balance advantage fund और एक large cap index fund सही choice रहेगी यदि थोड़ा सा risk आप और अधिक लेना चाहते हैं और better returns की उमीद करते हैं और यदि 5 साल में पैसे आपके नहीं बढ़ते हैं या फिर market में उटाच रहाओ अधिक रहता है इस समय में आपको wait करना है यादि कि आपके पास समय और भी है तब mid cap को भी अगर शामिल करना है तो मैंने आपको mid cap के लिए भी two choices बताई हैं उन schemes को आप अपने portfolio में शामिल कर सकते हैं और अब बढ़ते हैं लेते हैं अगला सवाल जब पूछा है अंत्रा रे ने अंत्रा जी को 25 लाग रुपे invest करने हैं और उसमें से swp करना चाहती है उसके लिए scheme पर मेरी राय जानना चाहती है तो अंत्रा जी आप यदि swp कर रही है तो ऐसे में ऐसी scheme जहां पर stability और growth दोनों की संभावना हो वो scheme सही मानी जा सकती है तो यदि आप balance advantage fund में पैसो को invest करके और फिर swp करें तो वो सही रहेगा और साथ ही मेरी राय है कि जब आप पैसे invest करें तो कुछ समय के लिए वेट करें इमिजेटली पैसे withdraw करना शुरू ना करें उसकी बजाए यदि आप एक साल दो साल रुख जाए ताकि ओ पैसा जो अपने invest किया है थोड़ा और बढ़ जाए और उसके बाद यदि आप पैसे वहाँ से SWP के जरिए withdraw करेंगी तो ये एक बहतर विकल्प मना जा सकता है और साथ ही आप यहाँ पर हर महिने 0.50% के rate से withdraw करें यदि आप चाहती है कि आपका जो capital है वो protected रहे यानि कि समय के साथ वो बड़े भी और कम से कम जितना invest किया है वो कम ना हो तो ऐसे में यदि withdrawal छोटे होंगे तो chances हैं कि आपका जो capital है वो कम नहीं होगा लेकिन यदि आप बड़े withdrawal करेंगी और investment उस rate से grow नहीं होगा तो हो सकता है कि जो आपका principal amount है वो समय के साथ कम होता जाए और schemes पर मेरी राय यह है कि आप ICIC potential balance advantage fund और HDFC balance advantage fund को consider कर सकती है और अब लेते हैं आज का आखरी सवाल जो पूछा है मुकेश सर्मा ने मुकेश जी का सवाल यह है कि तीन mutual fund में SIP है लेकिन तीनो small cap fund है यह गलत है या सही है तो मुकेश जी मेरे साब से यह गलत है किसी भी investor को एक diversified portfolio में invest करना चाहिए किसी एक वक्त पर हो सकता है कि एक market segment या एक category की schemes अच्छा perform कर रही हो लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप सिर्फ उस category में invest करें इससे आपका जोखिम बहुत बढ़ जाता है आपको यदि तीन scheme करनी है तो मेरी राय तो यह है कि एक large cap, mid cap और small cap fund आपके portfolio में रहना चाहिए तो आज के लिए बस इतना ही जिन सवालों के मैंने उतर दिये मुझे उमीद है कि आपको ठीक से वो जानकारी समझ में आ गई होगी आप इसी तरह से आपके सवाल और सुझाओ कमेंट बॉक्स में पोश्ट करते रहें इसे के साथ मुझे दीजे इजाजत अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी थैंक्यो जैहिन म्यूचल फंड निवेश बाजार जोखिमों के आधीन है योजना से संबंदित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पड़े